नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल तिवारी ज्योति वास्तु टिप्स में। आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं सपने में सांप का बच्चा देखने का क्या अर्थ होता है, यह सपना शुभ है या अशुभ, इस सपने का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। उससे पहले मित्रों, अगर आप हमारे चैनल तिवारी ज्योति वास्तु टिप्स पर नए हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल तिवारी ज्योति वास्तु टिप्स को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि हमारी जो भी वीडियो नई अपडेट्स हों वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आपने अपने सपने में सांप का बच्चा देखा है तो यह सपना हर तरीके से बुरा सपना माना जाता है। यह सपना इस बात का संकेत करता है कि आने वाले निकट समय में आपके जीवन में नई तरह की कोई परेशानी आ सकती है। यह परेशानी छोटी मोटी परेशानी होगी, लेकिन अगर आप इस स्वप्न दोष के फल को नष्ट करना चाहते हैं तो महादेव शिव शंभु भोलेनाथ की पूजा करें, महामृत्युंजय का जाप करें। इसके अलावा मित्रों, अगर यह सपना कोई शिव भक्त देखता है तो शिव भक्त के लिए यह सपना अच्छा माना गया है। शिव भक्त के लिए यह सपना इस बात का संकेत करता है कि आपके जीवन में चल रही जो भी छोटी मोटी परेशानियां हैं वह जल्द ही दूर होंगी और आपकी जो भी आकांक्षाएं हैं, जो भी इच्छाएं हैं वह जल्द ही पूरी होने वाली हैं। इसके अलावा अगर यह सपना कोई बीमार व्यक्ति देखता है और बीमार व्यक्ति शिव भक्त है तो शिव भक्त के लिए इस स्वप्न का यह संकेत है कि आपकी जल्द ही बीमारी दूर होने वाली है। भगवान शिव का आपके ऊपर सदैव आशीर्वाद बना रहने वाला है। इसके अलावा अगर यह स्वप्न कोई व्यापारी देखता है तो व्यापारी के लिए यह स्वप्न इस बात का संकेत करता है कि आपके व्यापार में आपको मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, आपके तरक्की में थोड़ी बहुत रुकावटें आ सकती है, लेकिन आप महाशिव शंभु भोलेनाथ की पूजा करें और महामृत्युंजय के जाप करने से आपके जीवन में चल रही परेशानियां जल्दी ही दूर हो जाएंगी। तो मित्रों, अगर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कर हमारे चैनल तिवारी ज्योति वास्तु टिप्स को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही स्वप्न शास्त्र से जुड़ी जानकारियों के साथ। धन्यवाद।